नमस्कार दोस्तों अनिल मैंगो फार्म से नरसरी के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है यहां पर हम लोग केसर के अलावा सौ से भी ज्यादा मैंगो वेराइटीज का प्रोडक्शन करते हैं और उनमें से एक जोग के आजकल काफी ज्यादा पॉपिलर हो चुका है वो है सोनपरी दोस्तों यह सोनपरी के प्लांट्स है आप देख सकते हैं यह सबी जिन्यूइन सोनपरी के प्लांट्स है दो से तीन फीट का इनका हाईट है और ये सबी देशी गुटली में ग्राफ्ट किये हुए है तो अगर आप कोई भी mango variety लेते हो तो ये चेक करना ज़रूरी है कि वो देशी गुटली में ग्राफ्ट किया हुआ है या नहीं क्योंकि देसी गुटली में grafted plant का growth बहुत जल्दी होता है उसमें रोग भी कम लगता है बहुत ज्यादा ठंड या गर्मी में देसी गुटली का जो plant होता है वो अच्छे से adopt कर सकता है और इस वज़े से वो production भी अच्छा दे सकता है कई सारे लोग केसर mango की गुटली में grafting करते है जो की काफी गलत है क्योंकि केसर mango की गुटली में plant का growth अच्छे से नहीं होता है उसमें बिमारी भी ज़ादा आती है और eventually production कम मिलता है जो की farmer के लिए बहुत बड़ा loss है तो दोस्तों ये सभी सोनपरी के plants है सभी healthy plants है 2-3 feet का इनका height है और इनका booking अभी चल रहा है अगर आप सोनपरी का plant लेना चाहते है तो नीचे दिये गए number पर आप call करके plant book कर सकते है तो दोस्तों अगर आप सोनपरी mango के बारे में और ज्यादा information चाहते है तो मैंने description में link दे दी है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फिर मिलते है अगले वीडियो में